Hello friends, during this session we will learn about the navigation control. Generally for which purpose navigation controls are used? जब हमें कोई एक पेज से दूसरे पेज पर रिडायरेक्ट होना हो उस टाइम पर हम नेविगेशन कंट्रोल का यूज करते हैं। जनरली नेविगेशन कंट्रोल को यूज करने के सी शार्प में sorry A S P dot net में हमें इनबिल्ट नेविगेशन कंट्रोल्स अवेलेबल है, जैसे कि menu है, साइट में पाथ है और treeview है। अब मैं आपको तीनों का यूज दिखाता हूँ। इस वीडियो में हम दो कंट्रोल्स पढ़ेंगे पढ़ेंगे नेविगेशन के। फर्स्ट है menu और दूसरा है treeview. दोनों की दोनों की फंक्शनैलिटी सेम ही है पर यूजेज डिफरेंट डिफरेंट है। menu का यूज कब होता है? जब आप कोई website में देखो तो कुछ टाइप के menu आपको दिखाई देते हैं, उसमें आप कोई भी पेज पर क्लिक करो तो हमें दूसरा पेज दिखाई देता है, वो है menu. और treeview में क्या होता है? treeview में क्या होता है, राइट हैंड साइड पर या लेफ्ट हैंड साइड पर कई बार आपने देखा होगा कि पूरी जो website है उसके पेजेस हमें दिखाई दे रहे हैं, शो करते हैं वो लोग, जिससे कि क्या होता है कि पूरी पूरे ब्लॉग में या पूरी website में क्या क्या है ये हम इजीली इसके जरिए जान सकते हैं। क्लियर? अब हम पहले menu कंट्रोल देखते हैं। menu कंट्रोल हमने डाल दिया। सबसे पहले तो इस एग्जाम्पल को आसान करने के लिए हमें पहले कुछ पेजेस यहाँ पर डालने होंगे, जिससे जरिए क्या होगा कि हम इजीली इस एग्जाम्पल को समझ सकें। पेज वन हमने डाल दिया, यहाँ पर हम एच वन में ऐड कर देंगे होम। क्लियर? एक पेज हमने बना दिया। दूसरा पेज हम बना देते हैं इसी प्रकार से, पेज टू, इसमें हम ले लेते हैं H one about us page ले लिया हमने। अब एक तीसरा पेज ले लेते हैं हेल्प, पेज थ्री। एक्चुअली ये पेजेस मैं क्यों दे रहा हूँ कि हमें समझने में आसानी हो इसलिए। website में तो उसका उसका पूरा कंटेंट ही होगा इसमें, पता चल गया आपको? ओके, चलिए अब हम एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। हमने यहाँ से menu ले लिया। अब हम क्या करेंगे, डिजाइन व्यू में जाएंगे। ये हम देखा menu कैसे यहाँ पर शो कर रहा है हमें, ऐसे पूरा वर्टिकली हमें शो कर रहा है। अब हमें इसका ओरिएंटेशन चेंज करना है, हॉरिजॉन्टल कर देना है इसमें। तो क्या करेंगे, यहाँ से ओरिएंटेशन में जाके प्रॉपर्टीज में हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट कर देंगे, तो इस प्रकार से हमें मिल गया। अगर चलो मान लो यहाँ से हमें इसकी थीम स्कीम बदलनी हो, इनबिल्ट को कई तरह के स्कीमा यहाँ अवेलेबल है, हम ये स्कीमा रख लेते हैं। क्लियर? अब एडिट menu आइटम में क्या होगा, दो ऑप्शन होंगे हमारे पास, root item and child item. Root item में क्या होगा, ऐसे। फिर रूट आइटम ही हमने डाली है, अबाउट अस। कई बार आपने ऐसा देखा होगा menu में कि अबाउट अस के नीचे हेल्प हो, तो इसका चाइल्ड हुआ तो इसका चाइल्ड हम बना देते हैं, उसका नाम दे देते हैं हेल्प। क्लियर, रख दिया। अब हमें क्या देना है, इसका नेविगेट यू आर एल देना है कि किस पेज पे नेविगेट करेगा। होम है, अगर पेज को एग्जीक्यूट करूँ तो होम पेज में पेज वन आना चाहिए। क्लियर। अबाउट अस में कौन सा पेज आना चाहिए, पेज टू आना चाहिए। और हेल्प में कौन सा आना चाहिए, हेल्प में पेज थ्री आना चाहिए। क्लियर। अब एक और चीज, जब मैं इस पर क्लिक करूं तो न्यू विंडो में खुलना चाहिए। इसके लिए टारगेट प्रॉपर्टी हमें न्यू सिलेक्ट करनी है यहाँ से, यहाँ भी हम कर लेते हैं न्यू, तो क्या होगा, न्यू टैब में पेज ओपन होगा। अदरवाइज क्या होगा, वही टैब टैब में पेज ओपन होगा। क्लियर, बना दिया हमने पूरा। चलिए अब हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं। आ गया menu home and about us. Home पे क्लिक करेंगे, आ गया होम पेज। अबाउट अस पे चलो क्लिक करते हैं, सॉरी गलती हो गई। अबाउट अस पे क्लिक करते हैं तो क्या आना चाहिए, पेज टू आना चाहिए। ये दूसरे टैब में क्यों नहीं खुला, ये इसका रीजन मुझे जानना पड़ेगा अभी। और हेल्प पे क्लिक करेंगे, हेल्प खुल गया। क्लियर, नए पेज में ही खुला है, सॉरी हर बार नया पेज ही ओपन हो रहा है। अबाउट अस पे क्लिक करते हैं, नया पेज आ गया। फिर क्या होता है, यही पेज पर बार बार रिप्लेस हो रहा है ये। हेल्प पे क्लिक करूं तो नया पेज पर आ गया। क्लियर, पता चल गया आपको, ओके। अब इसी प्रकार से हम दूसरा एक कंट्रोल देख लेते हैं। क्लियर, दूसरा एक कंट्रोल देख लेते हैं जो है treeview. treeview भी सेम menu की तरह ही वर्क करता है। हम पहले यहाँ से treeview सिलेक्ट कर लेंगे। अब डिजाइन व्यू में जाएंगे, डिजाइन में क्या करेंगे, ये अब उसी प्रकार से यहाँ एफ फोर है हमारे पास। चलिए अब ये सारी इसकी प्रॉपर्टीज है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा सारी प्रॉपर्टीज। कुछ भी ना पता चले तो इंटरनेट पे सर्च भी कर लीजिएगा कि इस प्रॉपर्टी में क्या करना है। अब treeview में क्या है, चलिए मैं आपको ये बताता हूँ। चलो पहले हम थोड़ी यहाँ पर स्पेस डाल देते हैं, इससे आसानी होगा आपको। treeview क्लियर। चलिए अब यहाँ से ऑटो फॉर्मेट उसी प्रकार से कई सारी पैटर्न्स ऑलरेडी अवेलेबल है, हम ये रख लेते हैं, कोई भी आप रख सकते हैं। शो लाइंस पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, इस प्रकार से लाइन में शो करेगा हमें, पता चल गया। अब एडिट नोड्स, पेरेंट नोड और चाइल्ड नोड सिमिलर, यहाँ पर भी हम ऐसा कर सकते हैं। चलिए पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट नोड को होम रख लेंगे, सेकेंड नोड को रख देंगे अबाउट अस, और थर्ड नोड को थर्ड एक चाइल्ड नोड रख देते हैं, उसमें क्या रख देंगे, हेल्प। क्लियर, समझ में आ गया आपको? <clears throat> अब पहले की तरह ही यहाँ पर नेविगेट यू आर एल दे देते हैं, पेज वन पे रीडायरेक्ट होना चाहिए, यहाँ से पेज टू में रीडायरेक्ट होना चाहिए और यहाँ से पेज थ्री में रीडायरेक्ट होना चाहिए। पता चल गया? ओके कर दिया। ये हमारा बन गया है treeview. अब हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं। ये मेरा treeview है। होम पे क्लिक करूंगा, होम पेज मिला मुझे। अबाउट अस पे क्लिक किया, अबाउट अस पेज मिल गया। हेल्प पे क्लिक किया, हेल्प पेज मिल गया। क्लियर? ये सारे में इसमें क्या हो रहा है कि जब भी मैं क्लिक करूं तब इसी पेज पे मेरा आ, जो है पेज ओपन रीडायरेक्ट हो रहा है। देखिए इसी पेज पे मेरा पेज ये रीडायरेक्ट हो रहा है। अगर मुझे न्यू पेज पे चाहिए तो मुझे target is equal to new set करना पड़ेगा यहाँ से। क्लियर? पता चल गया। Thanks for watching my video. In next video we will learn site map path. Clear? Thanks for watching my video. If you really like my video, please subscribe my channel. Thank you.